Hi everyone, welcome to Binary Beaker. तो आज हम एक प्रॉब्लम सॉल्व करने जा रहे हैं LeetCode 2369, check if there is a valid partition for the array. ये LeetCode में मीडियम कैटेगरी के अंदर दिया गया है और आ, मैं थोड़ा बहुत एक बता दूं कि अगर आपने nth Fibonacci number using DP और अगर आपने गेम थियोरी के ऊपर लाइक नीम गेम, अगर आप ये प्रॉब्लम, ये दोनों प्रॉब्लम अगर आप कर चुके हैं तो आपको ये प्रॉब्लम समझने में बहुत आसानी होगी, क्योंकि मैं नहीं बता रहा हूँ कि ये प्रॉब्लम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिना करके समझ में आ जाएगा। लेकिन अगर आप ये दोनों प्रॉब्लम कहीं ना कभी भी अगर कर चुके हैं तो ये प्रॉब्लम देखिएगा कि हाँ उससे बहुत ज़्यादा मिलता जुलता टाइप का है, मतलब जो कोड का स्ट्रक्चर बनेगा। ओके, तो चलिए देखते हैं कि प्रॉब्लम आखिर क्या क्या रहा है। You are given a zero index integer array nums, zero indexing है। You have to partition the array into one or more contiguous subarrays. We call a partition valid if each of the obtained subarray satisfies one of the following conditions. The subarray consists of exactly two equal elements. For example, subarray 2 2 is good. Then consists of three equal elements. Subarray 4 4 4 is good. Subarray consists exactly three consecutive increasing elements. That is, the difference between adjacent element is 1. Basically 3 4 5 is good and the subarray 1 3 5 is not. Then हमको क्या करना है कि हमको रिटर्न करना है true if the array has at least one valid partition, otherwise return false. ठीक है, आपको शायद थोड़ा आ, मतलब दिक्कत आ सकता है अगर प्रॉब्लम समझने में, तो एक सॉरी एक एक देख लेते हैं कि एग्जांपल से कि आखिर क्या कह रहा है। सोचिए कि मेरे पास जो एरे गिवन है वो कुछ ऐसा है, थ्री थ्री फोर फोर फोर। ठीक है, अब ये कह रहा है कि इस एरे को मेरे को ऐसे पार्टीशन करना है कि जो पार्टीशन करे तो उस पार्टीशन के बाद जो सब एरे आए वो गुड हो या फिर वो वैलिड हो। कैसे वैलिड हो देखिए, तो मैं अगर यहाँ पे एक पार्टीशन करता हूँ तो मेरा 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 एक सब एरे ये आ रहा है, क्या आ रहा है, थ्री थ्री। ठीक है, जो कि देखिए मेरा यहाँ पे जो पहला कंडीशन है ये उसको सेटिस्फाई कर रहा है। ओके, फिर मेरा क्या दूसरा जो पार्टीशन है वो क्या है, फोर फोर फोर, जो कि मेरा ये जो दूसरा कंडीशन है उसको सेटिस्फाई कर रहा है। तो मैं क्या कर रहा हूँ कि ये जो मेरा आ, मतलब क्या है, ये जो मेरा पार्टीशन है ये वैलिड पार्टीशन है, तो मैं यहाँ से क्या कर दूंगा, रिटर्न ट्रू कर दूंगा। ठीक है, बेसिकली आपको पार्टीशन करना है, जो सब एरेज आएंगे वो सब एरेज को इन तीनों में से अगर कोई भी कंडीशन वो सब एरे फॉलो कर रहा है, मतलब दोनों सब एरे फॉलो कर रहा है, तो उसी केस में आप बोल सकते हो कि आपका पार्टीशन वैलिड है। और अगर आपका पार्टीशन वैलिड है तो आप वहां से रिटर्न ट्रू कर दीजिए। ठीक है, ओके, तो और एक एग्जांपल देखते हैं कि सोचिए कि थ्री थ्री फोर फाइव सिक्स। ठीक है, मैं फिर से यहाँ पे एक पार्टीशन करके देखता हूँ। मैं यहाँ पे अगर पार्टीशन किया तो मेरा ये एक ये ये एक होगा सब एरे जो कि देखिए आपका टू टू आपका फॉलो कर रहा है। ओके, ये होगा सब एरे जो देखिए मेरा कंडीशन थ्री को फॉलो कर रहा है। क्यों? देखिए कंटीगुअस मतलब कंसेक्यूटिव एलिमेंट्स है फोर फाइव सिक्स। यहाँ पे देखिए कंटीगुअस बोला है, इंक्रीजिंग सबसीक्वेंस नहीं, कंसेक्यूटिव इंक्रीजिंग एलिमेंट्स, मतलब टू थ्री फोर, कंजिक्यूटिव बोला है, ठीक है, ऐसा नहीं कि टू फाइव सिक्स, ये भी इंक्रीजिंग है, ये भी इंक्रीजिंग है, लेकिन ये कंजिक्यूटिव नहीं है, तो इसको नहीं, हमको ऐसे अगर सब एरे मिले तो इसको दिखाना है। तो एक देख कि एक मतलब कौन सा सब एरे अगर हम एक एग्जांपल लेके देखते हैं जो कि मतलब वैलिड नहीं होगा, तो three three let's say four two six, ठीक है। तो देखिए अगर मैं अगर यहाँ पे इसको अगर मैं यहाँ पे अगर पार्टीशन कर रहा हूँ तो क्या आ रहा है मेरा, थ्री थ्री आ रहा है, इधर फोर टू सिक्स आ रहा है। देखिए फोर टू सिक्स इन मतलब कंसेक्यूटिव है नहीं, तो ये पार्टीशन मेरा इनवैलिड है नहीं। और कहीं पे पार्टीशन ट्राई करके देखते हैं, अगर three three four, three three four और टू सिक्स, ये भी मेरा वैलिड नहीं है। क्लियर। आपको देखना है कि अगर एक भी वैलिड पार्टीशन आ रहा है मेरे अगर एरे के अंदर, अगर मेरे को सिंगल भी अगर एक, एक भी वैलिड पार्टीशन आ रहा है तो मेरे को रिटर्न ट्रू कर देना है, ठीक है। जैसे देखिए ये, ये वाला जो गिवन था, अगर मैं इसको ऐसे लिखूं और मैं अगर यहाँ से पार्टीशन करूं, देखिए ये पार्टीशन मेरा वैलिड नहीं है, लेकिन ये वाला पार्टीशन मेरा वैलिड है, तो अगर मेरे को एक भी वैलिड पार्टीशन मिल रहा है तो उस केस में आपको रिटर्न ट्रू कर देना है। आई होप आपको इतना तक तक प्रॉब्लम स्टेटमेंट अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलिए देखते हैं कि इसको हम अप्रोच कैसे करें, इस प्रॉब्लम को सोचे कैसे, कि इसको हम देखें कैसे, ठीक है। अच्छा देखिए, प्रॉब्लम सॉल्व करने से पहले मैं आपको ये प्रॉब्लम आपको देख के लग रहा होगा ये कहीं ना कहीं वही जो मैंने बोला कि एक डीपी टाइप का प्रॉब्लम है, क्योंकि देखिए तीन कंडीशन है। कंडीशन क्या है, कितने मेरे पास तीन कंडीशन है। अगर आप गेम थ्योरी पढ़ रहे हो तो इनको हम मूव बोलते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे तीन मूव है, जिस तीन मूव से मेरे को एक्चुअली मेरा आंसर निकालना है। मेरे को अगर मतलब वैलिड मूव हमको देना है ताकि विनिंग कंडीशन, अगर गेम थ्योरी का बात करें, विनिंग मेरा विनिंग का चांसेस बढ़े, या फिर मैं क्या कह सकता हूँ अगर इस प्रॉब्लम के ना कि कौन सा कंडीशन मेरे को अप्लाई करना है ताकि मेरा जो सब एरे आए वो वैलिड हो। क्लियर। तो मेरे पास यहाँ पे कितने गिवन है, यहाँ पे मेरे थ्री थ्री कंडीशंस मेरे को यहाँ पे दिए गए हैं। ओके, इन तीनों कंडीशन के ऊपर मेरे को चेक करना है कि वो पार्टीशन मेरा वैलिड है कि नहीं, मतलब तीनों कंडीशन गिवन है वो मूव वैलिड है कि नहीं, ठीक। अच्छा अब अब देखिए कि सोचिए कि मैं, आ, मैं आ, तो इस केस में मैं बात कर लेता हूँ पहले एक बेस कंडीशन का। बेस कंडीशन यानी बेस कंडीशन मतलब मैं स्टार्ट कहाँ से करूँ, ठीक है। तो सोचिए स्टार्ट कैसे कर रहा हूँ कि आप सोचिए कि अगर मेरे पास जो एन है, एन मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ, size of the array, okay, size of array, okay. मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगर n equal to equal to zero हुआ, मतलब मेरे पास एम्प्टी अगर सब एरे हुआ, तो उसका लिए हम क्या रिटर्न करेंगे, उसके लिए हम ट्रू रिटर्न करेंगे, क्योंकि एम्प्टी से एम्प्टी पार्टीशन, एम्प्टी सब एरे के लिए पार्टीशन हो ही सकते हैं, मतलब एम्प्टी पार्टीशन तो वो किसमें ट्रू होगा, ठीक है, डिफॉल्ट केस लाइक, ओके। लेकिन आप सोचिए कि अगर n का वैल्यू वन है, मतलब मेरे पास बस एक ही एक ही शायद एलिमेंट गिवन है, तो उस केस में क्या बोलिएगा कि ये मेरा पार्टीशन यहाँ पे कुछ कर सकती है, यहाँ पे हम कोई पार्टीशन परफॉर्म नहीं कर सकते। तो जब मेरा n इक्वल टू वन होगा तो उस केस में मैं क्या रिटर्न करूंगा, मैं फॉल्स रिटर्न करूंगा, ठीक है।
फिर सोचे कि n equal to to है, n equal to to का मतलब क्या है कि मेरे पास दो एलिमेंट है, एरे के अंदर बस दो ही एलिमेंट है। तो ये कब मेरा ट्रू रिटर्न करेगा, मैं कब इसको पार्टीशन एज वैलिड पार्टीशन में इसको मानूंगा, जब बोलिए जब इस केस में दोनों ही एलिमेंट मेरे लिए इक्वल होगा। मतलब दोनों ही एलिमेंट अगर मेरे लिए इक्वल हुआ, सोचिए कि टू टू है या फिर थ्री थ्री है, उस केस में मैं क्या रिटर्न करूंगा, इसको मैं ट्रू रिटर्न करूंगा। और अगर सोचिए मेरे पास दो गिवन है और दोनों ही अगर डिस्टिंक्ट मतलब अलग है, डिफरेंट है, तो उसका मैं क्या रिटर्न करूंगा, फॉल्स रिटर्न करूंगा। तो जब n equal to true, n equal to two आएगा, उस केस में मैं ट्रू कब रिटर्न करूंगा, जब मेरा सोचिए कि मेरा एरे का नाम है नम्स, ओके, अगर मेरा nums of one equal to equal to nums of zero हुआ, ठीक है, तो उस केस में ट्रू होगा। और ये फॉल्स किस केस में होगा, फॉल्स इसके अगेंस्ट केस में होगा जब ये दोनों इक्वल नहीं होंगे, ओके, ठीक। I hope आपको ये अच्छे से अगर बेस कंडीशन समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम देखते हैं कि इसको और देखें कैसे कि इसका जो मेन मूव है। सोचिए, अब मैं आपको एक, एक रिकर्सिव तरीके से मैं इसको समझा रहा हूँ कि देखिए आप कैसे सोच सकते हैं। सोचिए मेरे पास एक गिवन एरे है, ओके, एन लेंथ का एरे है, हमको कोई दिक्कत नहीं है। मैं अगर लास्ट से दो, दो अगर एलिमेंट ले रहा हूँ, ठीक है, दो एलिमेंट ले रहा हूँ, और सोचिए कि मेरे को यहाँ पे एक पार्टीशन बनाना है, मेरे को यहाँ पे एक पार्टीशन बनाना है, ठीक है, तो अगर मैं, मेरे को क्या देखना है कि यहाँ पे पार्टीशन बनने के लिए, इस जगह पे कोई पार्टीशन बनने के लिए मेरा मिनिमम कंडीशन क्या है, पहला कंडीशन क्या है बोलिए कि यहाँ पे जो दो नंबर होंगे, यहाँ पे जो दो नंबर होंगे, मतलब एक क्या होगा मेरा nums of n minus one, वो मेरा इक्वल होना चाहिए nums of n minus two के, ठीक है। ये मेरा क्या हुआ, ये एक कंडीशन हुआ। और एक भी कंडीशन है, आप सोचिए क्या कंडीशन हो सकता है। देखिए मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको। सोचिए कि यहाँ पे टू टू है और ये है फोर थ्री सिक्स, ये है फोर थ्री सिक्स, ठीक है। और मैं क्या बोल रहा हूँ, ये मेरा टू है, ओके, ठीक है, मैं थोड़ा अच्छे से लिख देता हूँ, ये मेरा टू है, ओके। तो आप देखिए फोर थ्री सिक्स है, मैं क्या कह रहा हूँ इसके अकॉर्डिंग, इस कंडीशन के अकॉर्डिंग मेरा मतलब आप सोचिए कि इसको केस वन ले लेते हैं, केस वन ले लेते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग मैं क्या कह रहा हूँ कि मैं यहाँ पे एक पार्टीशन बनाऊंगा, क्या ये पार्टीशन मेरा वैलिड होगा? मैं अभी लास्ट से ट्रेवर्स करके देखना चाहता हूँ क्या करके क्या ये मेरा पार्टीशन वैलिड होगा। देखिए लास्ट का दो एलिमेंट तो इक्वल है, तो यहाँ पे अगर हम एक पार्टीशन बनाएंगे तो ये जो मेरा सब एरे बनेगा ये तो मेरा ठीक है, सब एरे में कोई गड़बड़ नहीं है। लेकिन ये वाला जो सब एरे है ये तो गड़बड़ है, क्योंकि ये कोई भी कंडीशन मेरा फॉलो नहीं कर रहा, ना वन ना टू ना थ्री, ओके। तो मैंने क्या कहा कि जब मैं पार्टीशन करूंगा, मेरा इस केस में पार्टीशन करने के लिए मेरे पास और एक कंडीशन का भी जरूरत है। ये कंडीशन तो चाहिए ही चाहिए, ये कंडीशन तो मेरा चाहिए ही चाहिए, लेकिन और एक कंडीशन है। कंडीशन क्या है कि ये वाला भी जो पार्टीशन हो ये भी मेरा वैलिड होना चाहिए।
ये वाला भी मेरा वैलिड होना चाहिए, वैलिड होना चाहिए। वैलिड मैं रेस्ट लिख देता हूँ, ठीक है। रेस्ट वाला पार्ट भी मेरा वैलिड हो जाना चाहिए, मतलब मेरा जीरो से लेके एन माइनस थ्री तक जो इंडेक्स होगा वो पूरा मेरा एक वैलिड पार्टीशन, उसके अंदर भी मैं वैलिड पार्टीशन कर पाऊँ, वो मेरे को, वो मेरा मेन कंडीशन, मेरा कंडीशन है कि मतलब जीरो से लेके थ्री तक, एन माइनस थ्री तक भी मेरे को वैलिड कंडीशन चाहिए, वो वैलिड पार्टीशन होना चाहिए। अगर वो होगा और उसके साथ अगर ये होगा, उसी केस में हम एट दी एंड आंसर में ट्रू रिटर्न करेंगे। क्योंकि देखिए ये दोनों इक्वल होगा और यहाँ पे कोई हम, जैसे यहाँ पे कोई हम वैलिड पार्टीशन कर सकते हैं, नहीं कर सकते, तो एट द एंड हमारा आंसर तो इस केस के लिए तो फॉल्स ही आएगा, चाहे यहाँ पे ये वाला मेरा सब एरे करेक्ट हो, ठीक है। शायद आपको ये केस वन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब चलिए केस टू पे देखते हैं। केस टू मतलब वही जो कंडीशन टू मेरे लिए गिवन है। देखिए अब मैं वही वही एक्सप्लेनेशन आपको मैं दे रहा हूँ। सोचिए कि मेरे पास लास्ट से तीन एलिमेंट है, लास्ट का तीन एलिमेंट है और लास्ट के तीन एलिमेंट ही मेरा थ्री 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 है। तो अगर मेरा लास्ट का थ्री एलिमेंट तीन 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 है और मैं यहाँ पे अगर पर, मैं अगर यहाँ पे ए, मतलब क्या करूँ, मैं अगर यहाँ पे परमिटेशन पार्टीशन करना चाहूँ तो मेरे को दो कंडीशन वही सेम जो पहला वाला मैं बोला, मेरे को दो कंडीशन सेटिस्फाई करने होंगे। क्या पहला कंडीशन की कि लास्ट थ्री मेरा इक्वल होना चाहिए, मेरा लास्ट थ्री मतलब nums of n minus one equal to equal to nums of n minus two and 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 और क्या होना चाहिए कि nums of n minus two equal to equal to nums of n minus three. ये कंडीशन तो मेरा चाहिए ही चाहिए, ठीक है। मैं मतलब बेसिकली कंडीशन टू से अगर बोल रहा हूँ, जो कंडीशन टू मेरे उसमें गिवन है, ये तो मेरे को चाहिए चाहिए, लेकिन उसके साथ भी ये भी चाहिए कि ये यहाँ पे जो जो और एक जो सब एरे मेरा बनेगा, मतलब लेफ्ट साइड वाला जो सब एरे मेरा बनेगा, उसके अंदर भी मैं वैलिड पार्टीशन कर सकूँ, उसके अंदर भी मैं वैलिड पार्टीशन कर सकूँ। अगर मैं उसके अंदर वैलिड पार्टीशन कर सका तो मैं टू रिटर्न करूंगा, लेकिन अगर उसके अंदर मैं वैलिड पार्टीशन नहीं कर पाया तो मैं यहाँ से फॉल्स फॉल्स रिटर्न, चाहे ये कंडीशन सेटिस्फाई हो या ना हो। ये तो नेसेसरी कंडीशन है, ये तो आपको होना ही होगा, लेकिन इसके साथ भी ये भी जरूरी है। अगर ये नहीं होगा तो नहीं हो सकता, अगर ये फॉल्स हो गया तो मेरे को at the end answer false he return करना होगा, और ये अगर फॉल्स हुआ तो कोई बात ही नहीं है, हमको देखना ही नहीं है, ठीक है। फिर आते हैं केस थ्री पे। इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको शॉर्ट से बता देता हूँ, तो कुछ नहीं है एग्जाम्पल, आप खुद ही अपने मन से ही सोच सकते हो। थ्री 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 है और ये मेरा फोर फाइव है। अब मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, ये सब पार्टीशन कर रहा हूँ, तो देखिए ये वाला मेरा तो करेक्ट है, लेकिन ये वाला क्या है, ये वाला करेक्ट नहीं है, क्योंकि जो दो बन रहा है ये ये ना मेरा कंडीशन वन को सेटिस्फाई कर रहा है ना कंडीशन थ्री को सेटिस्फाई कर रहा है, ये तो मेरा कंडीशन टू को सेटिस्फाई कर गया। क्लियर, ठीक है। अब देखते हैं कि केस थ्री, केस थ्री मेरा क्या कह रहा है। केस थ्री मतलब बेसिकली जो कंडीशन थ्री गिवन है कि मेरा क्या बोला कि कंसेक्यूटिव नंबर्स अगर लास्ट के तीन है, जैसे फोर फाइव सिक्स, अगर ये लास्ट के तीन है तो इस केस में ये सब एरे भी ठीक है, हम ऐसे पार्टीशन कर सकते हैं, लेकिन ये वाला भी यहाँ पे भी मेरे को वैलिड पार्टीशन करना होगा, यहाँ पे भी मेरे को वैलिड पार्टीशन चाहिए ही चाहिए। अगर यहाँ पे मैं वैलिड पार्टीशन नहीं कर पाया तो मेरे को at the end answer false देना होगा। I hope आपको ये तीन चीजें समझ में आ गई होंगी कि मैं इसको कैसे बेसिकली कंडीशन को ब्रेक डाउन करके मैं आपको कैसे समझा रहा हूँ।
तो अगर हम एक सोचिए कि अगर हम एक डीपी एरे ले रहे हैं, एक डीपी एरे ले रहे हैं, जैसे डीपी का साइज क्या है, n plus one, okay, DP का साइज क्या है, एन प्लस वन। मैं आपको नॉर्मली एन प्लस वन से समझा रहा हूँ, उसके बाद मैं इसको बेसिकली मैं ये अगर मैं एन प्लस वन लूँ तो मेरा क्या होगा, मेरा एक ऑक्सिलरी स्पेस वो ओ वन एन हो जाएगा। लेकिन मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन जो करूंगा वो ओ वन का मतलब एक कांस्टेंट स्पेस का मैं करूंगा। पहले मैं इसको जस्ट एज ए रफ आपको बता दे रहा हूँ, आइडिया दे दे रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको चेंज करूंगा। देखिए देखिए डीपी ऑफ आई, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि जीरो से लेके आई माइनस वन इंडेक्स तक, ये है नम्स का। जीरो से लेके आई माइनस वन का मतलब क्या है, आई लेंथ। ये आई मेरा क्या डिनोट कर रहा है, लेंथ ऑफ एरे, ठीक है। तो जीरो से लेके आई माइनस वन तक, जैसे क्या ये वाला Valid Partition दे रहा है, क्या ये वाला Valid Partition दे रहा है, अगर हाँ तो डीपी, डीपी ऑफ आई में ट्रू स्टोर होगा, अगर ना तो डीपी ऑफ आई में फॉल्स स्टोर होगा। क्लियर। अगर ये Valid Partition इसके अंदर अगर हम Valid Partition कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, उसके लिए वो जो तीन कंड, तीन केसेस मैंने दिखाई, एक दो तीन, वही आपको दिखाना है। अगर इसके अंदर हम Valid Partition कर सकते हैं तो हम इसको, तो हम डीपी ऑफ आई में हम ट्रू स्टोर करेंगे, नहीं तो हम फॉल्स स्टोर करेंगे। क्लियर, ठीक है। अब देखिए, अब मैं क्या बता रहा हूँ, तो ये मेरा DP of n plus one के अगर केस में हम करेंगे तो ये सिंपल बात है, ये पे हमें कुछ नहीं, पहले आपको क्या करना है, DP of n plus one लीजिएगा, फिर डीपी ऑफ जीरो क्या होगा, डीपी ऑफ जीरो बताइए। जब डीपी ऑफ जीरो का मतलब क्या है, जब मैंने क्या बोला कि एन मेरा जीरो है, डीपी ऑफ जीरो का मतलब क्या है, डीपी ऑफ जीरो मतलब एन जो मेरा जब जीरो है, जब मेरा लेंथ जीरो है, जब मेरा लेंथ जीरो है तब मैं क्या बता रहा हूँ, तब मैं ट्रू स्टोर कर रहा हूँ, ठीक है, डिफॉल्ट केस जो मैंने पहले बोला। लेकिन जब मेरा लेंथ वन है, n equal to one, single element है एरे पे, सोचिए कि थ्री है, क्या ये Valid Partition दे रहा है, ये कोई पार्टीशन नहीं दे रहा, तो मैं इस केस में फॉल्स रिटर्न कर रहा हूँ। और डीपी ऑफ टू में जब, जब मेरा लेंथ टू है तब उस केस में क्या चेक कर रहा हूँ मैं, एन ग्रेटर देन वन भी चेक कर रहा हूँ और उसके साथ ये भी चेक कर रहा हूँ कि मेरा नम्स ऑफ वन ये equal to equal to nums of zero है या नहीं है। ये बेसिकली मेरा तीन बेस कंडीशन बन गया, ठीक है। इसके बाद हम क्या करेंगे, हम एक काम कर सकते हैं कि हम for int I equal to three से लेके, मतलब लेंथ थ्री से लेके कहाँ तक लेंथ है, लेंथ मेरा एन तक है ना, तो I N plus one तक हम चेक कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, देखिए पहले हमको एक, एक नॉर्मल एक वेरिएबल टेम्पोररी आप हमको लेना होगा, टेम्पोररी लेना होगा, उसमें हम फॉल्स स्टोर करेंगे। फॉल्स स्टोर करेंगे क्योंकि पहले हम अगर इसको ट्रू स्टोर कर लेंगे तो कोई बात नहीं बनेगी ना, तो मतलब टेम्पोररी में क्या स्टोर होगा कि इस लेंथ के लिए जो ये लेंथ है, जो ये लेंथ है डीपी ऑफ आई, क्या ये लेंथ मेरे को आंसर दे रहा है, क्या ये लेंथ मेरे को आंसर दे रहा है, आ, मतलब ये क्या ये ट्रू दे रहा है या फिर फॉल्स दे रहा है। तो अगर इस केस में मेरे को फॉल्स स्टोर करना है तो पहले मैं इसको इनिशियली इसको मैं इनिशियलाइज कर रहा हूँ फॉल्स से, ठीक है। डीपी ऑफ ये जो आई है, ये जो पोजीशन है, यहाँ पे मैं फॉल्स से इसको स्टोर कर रहा हूँ। उसके बाद मैं क्या करूंगा, मैं तीन कंडीशन चेक करूंगा। तीन कंडीशन में अगर कोई भी एक वैलिड हो गया, कोई भी एक वैलिड हो गया तो उस केस में मैं टेम्पोररी को ट्रू कर दूंगा। क्लियर। तीनों में से अगर कोई भी एक कंडीशन मेरा वैलिड होगा टेम्पोररी को मैं ट्रू कर दूंगा और, और लास्ट में मैं डीपी ऑफ ये जो आई है, आई, आई को मैं डीपी ऑफ आई को मैं टेम्पोररी में स्टोर कर दूंगा, डीपी आई इक्वल टू मैं टेम्प कर दूंगा और कुछ नहीं करूंगा, ठीक है। और एट the end return मैं डीपी ऑफ एन कर दूंगा।
ये हुआ मेरा सीधी सी बात। लेकिन अब देखिए, आप यहाँ पे एक काम और कर सकते हैं, ये इसके लिए आपको देखना होगा। देखिए यहाँ पे क्या होता है, ये सब जब भी ऐसा कोई कंडीशन हो, जैसे यहाँ पे क्या है कि मेरे पास तीन पॉसिबल मूव्स हैं, पॉसिबल मूव्स या कंडीशंस क्या है, मेरे पास थ्री है। जितने भी मेरे पास पॉसिबल कंडीशन होंगे, जितने भी मेरे पास पॉसिबल कंडीशन होंगे, मैं अगर एनथ फिबोनाची का अगर आप उससे मैं बात करूं आपको, तो आप सोचिए कि मेरा जो एनथ फिबोनाची हो रहा है, सेकंड रुकिए, जब मेरा एनथ फिबोनाची का बात हो रहा था, एनथ फिबोनाची नंबर जब हम डिस्कस करते थे तब क्या होता था कि एनथ उसको, उसको अगर हम एक कांस्टेंट स्पेस में करते हैं तो या तो हम वो कर सकते हैं, नहीं तो हम एक और एक काम कर सकते थे ना कि डीपी ऑफ थ्री को हम ऐसे लिख सकते हैं, तो यहाँ पे तीन नंबर हमने लिख दिया जीरो वन वन, मतलब ये मेरा first number, second number, third number. फिर I equal to हम क्या करते हैं, I equal to three से हम आई लेस देन एन तक जाते हैं, एनथ एनथ नंबर अगर हमको देना पड़ता है तो हम बेसिकली क्या करते हैं, जो वैल्यू होगी उसको हम मैप कर लेते हैं इस इंडेक्स में, मतलब इंडेक्स के अंदर हम मैप कर लेते हैं। तो जो जीरोथ वाला पार्ट है वो हमारा कौन सा कौन सा इंडेक्स होगा, जैसे जैसे जो थर्ड पोजीशन होगा, third third Fibonacci number, six Fibonacci number, ninth Fibonacci number, वो इस जगह पे स्टोर होगा। फर्स्ट में क्या क्या स्टोर हो सकता है, fourth Fibonacci number, five Fibonacci number, seventh Fibonacci number, ऐसे ये सब यहाँ पे इस जगह पे हम स्टोर कर सकते हैं। यहाँ पे हम कौन सा स्टोर कर सकते हैं, यहाँ पे हम क्या स्टोर कर सकते हैं, फिफ्थ, सॉरी ये सेवेंथ होगा, फोर सेवन, और ये मेरा होगा टेंथ। ओके, फिर ये क्या होगा मेरा, देखिए ये मेरा होगा fifth Fibonacci number, eighth Fibonacci, eleventh Fibonacci number, ऐसे करते करते जहाँ पे एनथ आएगा, सोचिए कि मेरे को एनथ रिटर्न करना है तो यहाँ पे ये सब अपडेट होगा। फिर मैं क्या करता हूँ कि एन मॉड्यूलो थ्री, ये मेरा जो आंसर देगा डीपी के अंदर उसी उसी इंडेक्स का मेरा मेरे को वहाँ पे एन फिबोनाची नंबर वाला वैल्यू स्टोर हो जाता है। बेसिकली मैं क्या कर रहा हूँ, मेरा यहाँ से सोचिए कि वन से लेके एन तक जो इंडेक्स है मैं उसको जीरो वन टू बस इन्हीं तीनों जगह में से मैं इसको मैप कर दे रहा हूँ, ताकि मेरे को इतना बड़ा एरे मेंटेन करने का जरूरत ना पड़े। क्योंकि अब देखिए अगर अब मैं फिबोनाची की बात करूँ, फिबोनाची नंबर का क्या लॉजिक था, फिबोनाची नंबर का ये जो थर्ड नंबर है ये प्रीवियस दो के ऊपर ही डिपेंड करता है। तो मेरे लिए तो बस यही इंपॉर्टेंट है ना कि इन्हीं तीनों को ही अगर मैं एक साथ एक जगह पे रख दूं, ताकि क्या होगा कि ये ये वाला कोई भी इंडेक्स, जैसे सोचिए कि ये इंडेक्स ये इसके ऊपर या फिर ये वाला इंडेक्स इन दोनों के ऊपर, एक नंबर दूसरे के ऊपर, दोनों के ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं कि हमको तीन थर्ड लेंथ का अगर हम तीन लेंथ का अगर हम एरे ले लेंगे तब भी काम हो जाएगा, ठीक है। तो आ, इसमें भी हम देखते हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि मूव्स मेरा क्या है, ये जो करंट प्रॉब्लम है अभी करंट जैसे तीन है, तो अगर हम तीन लेंथ थ्री लेंथ का अगर हम एरे ले लेंगे, उसके अंदर अगर हम मैप करते जाएं, कैसे मैप करेंगे, मैप बस ऐसे ही करेंगे कि लेंथ वाइज हम अगर मैपिंग करेंगे, जैसे एन इक्वल टू जीरो हुआ तो डीपी ऑफ जीरो में वो वैल्यू स्टोर होगा। एन इक्वल टू वन हुआ तो डीपी ऑफ वन में वो वैल्यू स्टोर होगा, और एन इक्वल टू टू हुआ तो डीपी ऑफ टू में वो वैल्यू स्टोर होगा। ठीक है, तो एन इक्वल टू जीरो का मतलब क्या है, हम एन इक्वल टू जीरो का मतलब ये बोल सकते हैं कि जहां अगर थ्री एन इंडेक्स, जो इंडेक्स होगा, जो एक्चुअली इंडेक्स है या फिर आप सोचिए कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स है जो भी है, अगर वो थ्री एन हुआ, जो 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 three N, three N form का जो थ्री आई जे ले लेते हैं, थ्री जे, जो जो थ्री जे फॉर्म का होगा वो डीपी ऑफ जीरो में स्टोर होगा, जो जो three J plus one length का इंडेक्स का होगा वो डीपी ऑफ वन में स्टोर होगा, जो जो थ्री जे प्लस टू का होगा वो डीपी ऑफ टू में स्टोर होगा। ठीक है, तो बस इतना सा ही हमको कोई चेंजेस करना है और कुछ नहीं करना है। तो देखिए मैं आपके सामने ये कोड लिख दे रहा हूँ ताकि पार्टीशन, पार्टीशन कैसे करें, यहाँ पार्टीशन होगा कि नहीं, तो उसके लिए क्या चेक करना है कि ये दोनों को चेक करना है और इससे पहले वाला पार्ट को चेक करना है। तो ये दोनों को चेक करना है और इससे पहले वाला कि इतना इंडेक्स तक, इतना इंडेक्स तक वो स्टोर वैलिड है कि नहीं, तो वो कहाँ से मिलेगा, वो तो मेरा सोचिए, वो तो मेरा DP of N minus two से मिलेगा ना। मैं तो दो को छोड़ रहा हूँ, वही ना, मैं तो दो को छोड़ रहा हूँ, तो वहां से DP of N minus two modulo three, modulo three क्यों, क्योंकि मैं बस थ्री लेंथ का यूज कर रहा हूँ। तो ये जहाँ पे, जहाँ पे मॉड्यूलो बेसिकली कुछ नहीं कर रहा, मॉड्यूलो आपका एक, एक जगह पे वैल्यू ही स्टोर कर रहा है, वैल्यू ही स्टोर कर रहा है, कुछ अलग नहीं हो रहा है यहाँ पे। क्योंकि मैं बस वही बोल रहा हूँ कि सोचिए कि अगर मैं डीपी एन लेंथ का अगर मैं एक एक्सटर्नल एरे मेंटेन करूंगा तो वहाँ पे जो सोचिए कि जो मेरा, मेरा काम का जो वैल्यू होगा वो ये होगा और इससे पहले का दो या तीन वैल्यू होगा। तो मैं क्यों बेकार का इतना बड़ा एरे को मैं मेंटेन करूँ, मेरे को प्रिंट तो नहीं करना है ना आंसर। अगर मेरे को प्रिंट करना होता तो मैं ऐसा कोई देख लेता कि, कि मेरे को पूरा एरे चाहिए। ठीक है, तो DP of N minus two check करना होगा अगर मेरे को दो के लिए चेक करना है। लेकिन अगर मेरे को सोचिए कि तीन के लिए चेक करना है कि यहाँ पे पार्टीशन चेक होगा कि नहीं होगा, तो, तो मेरे को क्या करना होगा, DP of N minus three modulo three कर देना होगा। यहाँ पे अगर वैल्यू ट्रू है, यहाँ पे अगर वैल्यू ट्रू है, मतलब इस पोजीशन पे वैल्यू अगर ट्रू है, डीपी एरे के अंदर इस कंडीशन में वैल्यू ट्रू है, तो इसका मतलब मेरा पार्टीशन वैलिड हो जाएगा। और अगर जैसे इस केस में, इस केस में भी अगर ये ट्रू है तो मेरा पार्टीशन वैलिड हो जाएगा। अगर इस केस में फॉल्स है, मतलब उससे पहले वाला जो जितना भी पार्ट है, रिमेनिंग जो पार्ट है, वहाँ पे हम कोई वैलिड पार्टीशन नहीं कर सकते, तो उस केस में ये मेरा इनवैलिड हो जाएगा, मैं अल्टीमेटली आंसर रिटर्न कर दूंगा फॉल्स। क्लियर, I hope. चलिए देखते हैं, आपको ये समझ में आ गया हो। तो चलिए देखते हैं कि इसको हम कोड कर लेते हैं कि इसको अगर ऐसा कोड लिखते हैं कि कैसे इसका कोड लिखेंगे। देखिए कोड आपको अच्छे से समझ में होगा कि, कि इसको कोड को हम लिख कैसे रहे हैं। लिखने में ही बस ये आपको शायद पूरा लॉजिक समझ में आ गया कि यही वही नीम गेम थ्योरी के ऊपर ही है। नीम गेम में क्या होता था बेसिकली कि एक कंडीशन का ये पहले के दो या फिर तीन के ऊपर डिपेंड करता था, जितना डिपेंड करता था हम उतने एक्सटर्नल एरे ले लेते थे। क्लियर?
तो देखिए मेरा जो फंक्शन है बूल, उसके बाद सोचिए Valid Partition, क्योंकि मेरे को आ, क्या रिटर्न करना है, मेरे को ट्रू या फॉल्स रिटर्न करना है। तो मेरे को गिवन है सोचिए कि vector int and nums, okay. तो पहले मैं क्या कर देता हूँ, पहले मैं नम्स का साइज ले लेता हूँ, नम्स डॉट साइज, ओके। फिर मैं एक डीपी एरे बनाऊंगा, थ्री लेंथ का एरे। तो इसके अंदर मैं डायरेक्टली पुट कर सकता हूँ कि इसका पहला वैल्यू, पहला क्या है, डीपी ऑफ जीरो क्या है, मैंने क्या डीपी ऑफ जीरो का मतलब क्या है, यहाँ पे जो भी वैल्यू डीपी ऑफ आई क्या बोल रहा है, आई लेंथ का जो एरे बन रहा है, आई लेंथ का जो एरे है, ठीक है। तो डीपी ऑफ जीरो क्या डिनोट कर रहा है, मतलब जो एरे का लेंथ जीरो है उसके इसमें क्या होगा, ट्रू। डीपी ऑफ वन क्या होगा, वन मतलब अभी जहाँ पे लिखने जा रहा हूँ वो वाला क्या होगा मेरा, फॉल्स होगा, क्योंकि सिंगल लेंथ अगर एरे का है तो वो Valid Partition नहीं माना जाएगा। और अगर DP of two, DP of two के लिए मैंने क्या बोला कि अगर जो नम्स ऑफ वन और नम्स ऑफ टू अगर बराबर हुआ उसी केस में मैं यहाँ पे ट्रू स्टोर करूंगा। तो मैं इसे ऐसे लिख सकता हूँ कि if n is greater than one and and, मतलब एन ग्रेटर देन वन होगा तभी हम यहाँ पे एक वैल्यू स्टोर कर देंगे। सोचिए कि एन ग्रेटर देन वन है ही नहीं, एन इक्वल टू वन है या फिर एन इक्वल टू जीरो है, तो उस केस में यहाँ पे वैल्यू स्टोर करने का कोई लॉजिक बनता नहीं है। तो n greater than equal to one and and nums of one equal to equal to nums of zero, ठीक है। ये मेरा, ये मेरा बेसिकली एरे इनिशियलाइज हो गया जो थ्री लेंथ का एरे था। उसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए मेरा length zero, length one, length two का तो काम हो गया। अब कहाँ तक करना है, अब लेंथ मेरा थ्री से लेके एकदम एन लेंथ तक मेरे को ट्रैवर्स करना है ताकि मेरे को पूरा पता चले। तो मैंने क्या बोला, मैं पहले एक आंसर वेरिएबल ले ले रहा हूँ जिस पर मैं इनिशियली फॉल्स में स्टोर कर रहा हूँ। उसके बाद मेरा पहला कंडीशन मैं चेक कर रहा हूँ, पहला कंडीशन मेरा क्या है, अगर nums of i minus one equal to equal to nums of i minus two हुआ, मतलब सोचिए पहला कंडीशन का मतलब क्या है कि जैसे मैंने बोला कि यहाँ पे लास्ट का दो है, यहाँ पे मैं पार्टीशन करना चाहता हूँ तो लास्ट का दो, तो ये मेरा क्या होगा आई माइनस वन, ये मेरा क्या है आई माइनस टू, ये वाला क्या है आई माइनस टू, यहाँ पे DP of I minus two मतलब लेंथ क्या है, यहाँ तक का लेंथ क्या है, यहाँ तक का लेंथ तो आई माइनस टू है, तो DP of I minus two पे मेरे को अगर ट्रू रहेगा तो उस केस में मैं यहाँ पे आंसर पे मैं ट्रू स्टोर करूंगा, अगर फॉल्स रहेगा तो फॉल्स स्टोर करूंगा। ये इक्वल टू इक्वल टू हुआ एंड एंड क्या होगा DP of I minus two I minus two modulo three, अगर यहाँ पे ट्रू स्टोर होगा तो मैं क्या करूंगा एंड इक्वल टू ट्रू। फिर से now next condition else if nums of i minus 1 equal to equal to nums of i minus 2 and and nums of i minus 2 equal to equal to nums of i minus 3 and and डीपी ऑफ लेंथ क्या होगा, आई माइनस थ्री, मतलब मैं उससे पिछले जो मतलब तीन में एलिमेंट को भी चेक कर रहा हूँ तो एन माइनस थ्री एलिमेंट का, बस सोचिए कि आई माइनस थ्री एलिमेंट का उसमें क्या, उसमें क्या Valid Partition हो चुका है, अगर Valid Partition हो चुका है तो हम उसको लेंगे I minus three modulo three, ठीक है। अगर ये ट्रू रहेगा तो ये ट्रू में काम करेगा, आंसर के अंदर ट्रू स्टोर हो जाएगा, क्लियर, ये हुआ, ठीक है। फिर दूसरा और लास्ट कंडीशन जो है मेरा एल्स if, उस पर क्या हम चेक कर रहे हैं, अगर nums of I equal to equal to sorry nums of I minus one equal to equal to nums of I minus two plus one and and nums of i minus 2 equal to equal to nums of i minus 3 plus 1 and then dp of क्या लेंथ है मेरा, थ्री लेंथ का ही है, थ्री। अगर ये केस हुआ तो मैं एंड्स पे क्या स्टोर करूंगा, बोलिए मैं एंड्स पे क्या स्टोर करूंगा, मैं एंड्स पे ट्रू स्टोर करूंगा। और इन दी एंड जब ये मेरा जो तीनों कंडीशन अगर एंड्स पे जो भी स्टोर हो, अगर कोई कंडीशन फुलफिल ना करे तो उसमें फॉल्स एंड्स के अंदर फॉल्स ही फॉल्स ही रहेगा। तो एट the end मैं डीपी के अंदर जो अभी वैल्यू कैलकुलेट किया DP of I modulo three equal to मैं एंड्स कर दूंगा, ठीक है। फिर एट the end मैं रिटर्न कर दूंगा return DP of N modulo three, बस इतना सा ही करना है कोड और कुछ नहीं है। कोड दिखने में थोड़ा कॉम्प्लेक्स लगेगा लेकिन एक्चुअली आप अगर पूरा वीडियो को समझ रहे हो कि धीरे धीरे अगर आप एक भी स्टेप अगर स्किप ना करके तो आपको ये बहुत इजीली समझ में आएगा। ये पैटर्न बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि नॉर्मली लोग क्या कहते हैं, वन डी एरे हो या चाहे टू डी एरे हो, वहाँ पे क्या हो जाता है कभी कभी हम लोग ओ एन लेंथ ओ एन का स्पेस कंप्लीट चले जाते हैं। तो अगर हम देख रहे हैं कि हाँ यहाँ पे मैं मैपिंग का चांस कर सकता हूँ, अगर मैं मैपिंग यहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ तो वो कहीं कहीं मेरा ओ वन में कन्वर्ट हो सकता है। तो इसलिए आप ये पैटर्न को हमेशा अच्छे से, अ, मतलब नोट डाउन कर लीजिएगा या फिर जहीं पे भी अगर स्टोर करना हो, क्योंकि ये पैटर्न आप याद रहिए कि ऐसे करके आप कन्वर्ट कर सकते हैं। इंटरव्यू में पूछ सकता है कि क्या ओ वन से आप ओ वन में जा सकते हो, तो अगर आप ये फॉर्मूला वो अप्रोच अगर आप ले सकते हो, प्रॉब्लम में दिख रहा है कि थोड़ा गेम थ्योरी टाइप का लग रहा है, तीन ऑप्शन है या फिर चार ऑप्शन है, चार केसेस के ऊपर डिपेंड कर रहा है, उस केस में आप इसको बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका देख लेते हैं कि टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगा। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी सिंपली बात है कि एक ही लूप चल रहा है हमारा, बस, तो सिंगल लूप चल रहा है तो उसके लिए ये क्या होगा, ओ ऑफ एन, ठीक। स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी वो तो मैं बोल ही दिया, बस थ्री लेंथ का एरे है। बेसिकली ये क्या है, ये तो मेरा एक कांस्टेंट ही हुआ ना, ठीक है। तो इसको हम ओ वन ले रहे हैं। अरे आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए देखते हैं कि इसको LeetCode पे कोड करके क्या दे रहा है। तो मैं अपने LeetCode पे आ चुका हूँ, इसको कोड करके देखते हैं। पहले मैं, अ, नम्स एरे का साइज ले ले रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं एक, अ, बूल डी पी थ्री, उसके अंदर मैं पहला वैल्यू ट्रू डाल रहा हूँ, जब लेंथ जीरो होगा तब ट्रू होगा, फिर फॉल्स। फिर मैं एक कंडीशन चेक कर रहा हूँ कि अगर मेरा एन ग्रेटर देन वन हुआ and and nums of one equal to nums of zero, ठीक है।
ये होगा तो वो वैल्यू यहाँ पे स्टोर हो जाएगा। ओके, उसके बाद हम लूप चला लेते हैं for int i equal to three, i less than equal to n, i plus plus. फिर एक एंस वेरिएबल, टेम्पोररी वेरिएबल, आप जैसे भी चाहो इसको बोल सकते हो। इफ़, तो मेरा पहला कंडीशन क्या है कि अगर मेरा nums of i minus one वो इक्वल टू इक्वल टू मेरा nums of i minus two हुआ, और उसके साथ मेरा जो D P of I minus two है वो वैल्यू अगर मेरा ट्रू है, मतलब इन दोनों को छोड़ के जो बाकी जो एरे बन रहा है वो अगर Valid Partition वहाँ पे अगर पॉसिबल है तो उस केस में हम इसको ट्रू मान सकते हैं। फिर एल्स if second condition क्या है, nums of i minus one अगर लास्ट के तीन मेरे इक्वल हैं, कुछ नहीं, इक्वल कंडीशन कैसे चेक करते हैं, I minus two I minus three, okay. उसके साथ इन तीनों को छोड़ के बाकी एरे में अगर Valid Partition पॉसिबल है तो ये पूरा मैं यहाँ पे ट्रू स्टोर कर दूंगा, A N S equal to true, ठीक है। एल्स if अगर नम्स आई माइनस वन, ये अगर मेरा तीन अगर कंसेक्यूटिव है, जैसे कोड में बोला गया कि अगर कंसेक्यूटिव नंबर्स हैं तो I minus two equal to equal to nums of I minus three plus one and and D P of, वही सेम इन तीनों को छोड़ के बाकी में अगर Valid Partition हो रहा है तो हम यहाँ पे स्टोर कर देंगे एन इक्वल टू ट्रू, ठीक है। इन दी एंड हम क्या स्टोर करेंगे, D P of I modulo three equal to N S, okay. अगर ये तीनों में से कोई भी काम नहीं किया तो उस केस में यहाँ पे फॉल्स स्टोर हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। तो फिर एट द एंड हम क्या करेंगे, हम रिटर्न कर देंगे D P of N modulo three. D P of N नहीं कर दीजिए क्योंकि मेरा लेंथ ही तो बस थ्री है, मैंने तो यहाँ पे मैपिंग परफॉर्म किया है और कुछ नहीं, ठीक है। रन करके देखते हैं क्या हो रहा है, ठीक है। तो गिवन सैम्पल टेस्ट केसेस तो पास हो गए, सबमिट करके देखते हैं। सो एक्सेप्टेड। I hope आपको ये कोड अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक दो बार ट्राई कीजिए खुद से, रफ केसेस लेके समझ में आने का कोशिश कीजिए। देखिए ज़्यादा आप इसको डेप्थ पर ना जाए कि ये अगर होगा तो वो अगर होगा तो आप ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे। आप ज़्यादा उतना मत सोचिए, केसेस को समझिए, केसेस के कॉरेस्पॉन्डिंग में ये जो केस एक है, ये एक केस है, ये एक केस है, ये एक केस है, इनके कॉरेस्पॉन्डिंग में कोड को कैसे लिख रहा हूँ वो आप समझिए, बाकी आपका पूरा काम हो जाएगा। अगर आप बहुत ज़्यादा डिटेल में जाएंगे तो कहीं ना कहीं चांस होता है कि आप थोड़ा कंफ्यूज हो जा रहे हो, क्योंकि इसको जितना ज़्यादा खोलिएगा तो उतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो सकता है, ठीक है। इससे बढ़िया कि केसेस को समझिए, केसेस कॉरेस्पॉन्डिंग मैं कैसे कर रहा हूँ और मैपिंग मैं एक्चुअली कैसे किया। आई माइनस टू का मतलब क्या है कि क-, जो लास्ट का जो दो है उसको छोड़ के, अगर सोचिए कि मेरे पास आई, अगर टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स मेरा आई है, अगर मैं लास्ट के दो को छोड़ूंगा तो मेरे पास बचा हुआ एलिमेंट कितना है, आई माइनस टू। तो उस आई माइनस टू के लेंथ के एरे के अंदर जो बचा हुआ है, मतलब लेफ्ट साइड का जो लेफ्ट साइड जो पार्ट है उसका एक्चुअली में अगर क्या वहाँ पे Valid Partition पॉसिबल हो चुका है, अगर वहाँ पे Valid Partition पॉसिबल हो चुका है तो उसी केस में हम यहाँ पे उसको रेप्लिकेट कर सकते हैं कि हाँ ठीक है वहाँ तक तो हो चुका है तो ये भी हो रहा है, तो उसके में ट्रू रिटर्न कर दो।
नहीं तो फॉल्स रिटर्न करो, ठीक है। यही है बस लॉजिक और कुछ नहीं है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो पे। Thank you.